नमस्कार दोस्तों, आज हम आए हुए हैं G G Motors पर और आज मैं दिखाऊंगा आपको Ketron G T eighty L X का रिव्यू। ये रही आपके सामने, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये एक ई स्कूटर है जो कि बैटरी से चलती है, इसमें पेट्रोल उपयोग नहीं होता है। दोस्तों यही इसकी खासियत है कि ये ई स्कूटर है जो कि बैटरी से चलती है और काफ़ी अच्छा माइलेज देती है। मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। यहाँ आप G G Motors पर आ सकते हैं जो कि अशोका गार्डन और भोपाल मेन रेलवे स्टेशन के बीच में स्थित है। मैं डिस्क्रिप्शन में आपको इनका नंबर दे दूंगा, तो आप इनसे डिटेल्स ले सकते हैं। फ़िलहाल अभी हम चलते हैं रिव्यू की तरफ, तो आइए गाइस बात करें इसकी खूबियों की, तो इसमें काफ़ी सारी खूबियां हैं जो मैं आपको एक एक करके बताने वाला हूं। तो बात करें इसके टायर्स की, तो इसमें एम आर एफ और टी वी एस के टायर यूज़ हुए हैं। दूसरी चीज़ इसमें यह है दोस्तों कि आप इसमें एक U S B charging point दिया गया है, जिससे आप आसानी से मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं कार की तरह। जैसा कार में यू एस बी चार्जर होता है वैसा इसमें U S B charging point दिया गया है, आप अपने मोबाइल को आसानी से चार्ज कर सकते हैं। अगली खूबी इसकी यह है कि इसके फ्रंट में डिस्क ब्रेक दिया गया है, आप फ्रंट में डिस्क ब्रेक यूज़ कर सकते हैं। गाइस अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और बेल का बटन दबा दें, जिससे अगर मैं अगली बार किसी अगले प्रोडक्ट का रिव्यू दूँ तो आपको उसमें नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो गाइस ये कितनी खूबसूरत स्कूटर है, देखिए आप यहाँ पर कितनी कंफर्टेबल तरीके से हम बैठ सकते हैं और कितना कंफर्टेबली, मतलब कि मुझे तो काफ़ी पसंद आ रही है ये। आप लोगों को कैसी लग रही है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों इसकी अगली खूबी यह है कि इसमें डिजिटल इंटेलिजेंट डैशबोर्ड दिया हुआ है जो बिल्कुल कार की तरह है। इस डैशबोर्ड में आप इसका माइलेज देख सकते हैं, बैटरी का बैटरी देख सकते हैं कि कितनी बची हुई है। दूसरा आप इसकी स्पीड देख सकते हैं। अगली खूबी इसकी है कि इसमें water and dust resistant high torque B L D S motor लगी है। इसका अगला फीचर्स जो है काफ़ी कमाल का है। इसमें anti theft provisioning with smart lock दिया गया जो बिल्कुल कार की तरह वर्क करता है। इसमें जो की है इसकी बिल्कुल कार की तरह, जो जिसमें एक रिमोट लगा हुआ है, जिसमें आप जो जैसा कि कार में रिमोट होता होगा, देखा होगा आप लोगों ने, उसमें स्टार्ट की बटन होती है, ऑन की बटन होती है, लॉक की बटन होती है। तो सारे फीचर्स बिल्कुल कार की तरह हैं इसके रिमोट में और आप इसको की से भी स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको इसके साथ एक चार्जर मिल जाता है जिससे आप इसको चार्ज कर सकते हैं। और वारंटी की बात करें दोस्तों तो इसके चार्जर की वारंटी एक साल की है, बैटरी की वारंटी तीन साल की है और इसमें जो कंट्रोलर है उसकी वारंटी तीन साल की है और जो मोटर यूज़ हुई है उसकी वारंटी तीन साल की। दोस्तों देखा कितनी सारी खूबियाँ हैं इस स्कूटर में। तो मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एक बार इसको देखने आएँ और इसकी टेस्ट ड्राइव लें। और एक और ख़ास बात इसमें यह है कि जो हमें शोरूम ने बताई है कि इसमें आपको ड्राइविंग लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है, आप इसको विदाउट ड्राइविंग लाइसेंस भी चला सकते हो। और दूसरी ख़ास बात इसमें यह है कि इसमें आर टी ओ से आपको रजिस्ट्रेशन नहीं करवाना पड़ता है, ये बिना रजिस्ट्रेशन के आप इसको चला सकते हैं।
अब हम बात करेंगे इसके टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की दोस्तों। तो इसका बॉडी फ्रेम जो है बिल्कुल cold roll steel forming frame से बनाया हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छा होता है। इसके ग्रॉस वेट की बात करें तो इसका वेट है तकरीबन चौरासी के जी के आसपास का वेट है। इसकी लोडिंग कैपेसिटी जो है वो डेढ़ सौ के जी के आसपास है। आप इसमें डेढ़ सौ के जी तक का वज़न आराम से उठा सकते हैं। इसके एक्सटर्नल डायमेंशन की बात करें तो one eight six zero by seven one five by one zero seven zero M M का इसका एक्सटर्नल डायमेंशन है दोस्तों। चार्जिंग टाइम इसका है, अगर पूरी बैटरी इसकी ख़त्म हो जाती है तो आप इसको चार से पाँच घंटे चार्ज कर सकते हैं। इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि इसमें दो बैटरी लगती हैं। अगर आप इसमें सिंगल बैटरी यूज़ कर रहे हैं तो ये साठ किलोमीटर का एवरेज देगी, और अगर इसमें आप दो बैटरी यूज़ कर रहे हैं तो ये माइलेज देगी आपको एक सौ बीस किलोमीटर का। तो अगर दो बैटरी हैं तो आपको एक एक बैटरी को चार से पाँच घंटे के लिए चार्ज करना होगा। यानी कि आपके पास दो बैटरी हैं, पहले आप इसको चार घंटे चार्ज कर लें, फिर दूसरी बैटरी को चार से पाँच घंटे चार्ज कर लें। इस तरीके से आपकी दोनों बैटरी चार्ज हो जाएंगी एक ग्यारह से बारह घंटे में। बैटरी कैपेसिटी की बात करें दोस्तों तो इसकी six volt twenty Ah into two की इसकी बैटरी कैपेसिटी है। रेंज पर चार्ज की बात करें तो एक सौ दस से एक सौ बीस किलोमीटर के आसपास आपको मैं बता ही चुका हूँ कि ये एवरेज देती है दो बैटरी मिलाकर। और आउटपुट वोल्ट की बात करें तो साठ वोल्ट का आउटपुट है इसका। इनपुट वोल्ट जो है इसका बावन पॉइंट पाँच वोल्ट है। और मोटर पावर की बात करें तो इसके मोटर की पावर जो है वो दो सौ पचास वाट की मोटर पावर है। मैक्सिमम स्पीड इसकी है दोस्तों तेईस किलोमीटर से लेकर पच्चीस किलोमीटर पर आवर के हिसाब से इसकी मैक्सिमम स्पीड है। इसका S M P S charger जो है वो उनहत्तर पॉइंट पाँच वोल्ट का है। U S B charging point दिया गया है इसमें, जो कि जिससे आप मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। अगर आप कहीं लंबी ड्राइविंग पे जा रहे हैं तो अपने मोबाइल को भी चार्ज कर सकते हैं। टायर्स की बात करें तो इसमें ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं, जिससे पंचर होने का कोई झंझट ही नहीं है दोस्तों। इसके फ्रंट और रेयर दोनों टायर की बात करें तो उसका साइज़ लगभग नाइन्टी बाय हंड्रेड का है दोस्तों। और जो इसमें फ्रंट ब्रेक दिया गया है वो डिस्क ब्रेक है, और इसका रेयर ब्रेक जो है वो ड्रम ब्रेक है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको इसका रिव्यू हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। तो अगर आप इसको सिंगल बैटरी के साथ लेते हैं तो ये आपको पड़ेगी सिक्सटी एट थाउजेंड की, और अगर आप इसमें लेते हैं डबल बैटरी तो यह पड़ेगी आपको एट्टी थाउजेंड की। जी हाँ, एट्टी थाउजेंड की डबल बैटरी के साथ, और सिंगल बैटरी के साथ सिक्सटी एट थाउजेंड की। दोस्तों अगर आप इसको कैश में नहीं ले सकते तो आप इसको फाइनेंस भी करवा सकते हैं। यहाँ शोरूम में फाइनेंस की फैसिलिटी भी अवेलेबल है। आप मैं डिस्क्रिप्शन में इनका नंबर दे दूँगा, तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं सारी चीज़ों की, फाइनेंस की। और आप चाहें तो टेस्ट ड्राइव भी आकर ले सकते हैं। दोस्तों मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा कि आप एक बार ज़रूर इसका टेस्ट ड्राइव लेके देखें, मुझे तो क्योंकि काफ़ी पसंद आई है। तो दोस्तों ये था इसका रिव्यू, और आप हमें ज़रूर कमेंट में बताएं कि आपको इसमें सबसे ज़्यादा अच्छा कौन सा फीचर्स लगा। तो ये था इसका रिव्यू, और अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में।